क्वेश्चन देखिए थर्टीन नंबर कह रहा है let f be an injective map with domain x y z and range one two three such that exactly one of the following statement is correct and the remaining are false. यानी कि ये तीन स्टेटमेंट है, इनमें से एक कोई एग्जैक्टली सही है, बाकी दो गलत है। ठीक है, तो ये आपका वन वन है, तो इसके डिफरेंट डिफरेंट एलिमेंट के इसमें डिफरेंट डिफरेंट इमेज मिलेंगे। तो अगर आप मान लो इसको करेक्ट मानते हो तो ये दोनों फॉल्स हो जाएँगे। तो अगर आप इसे करेक्ट मानते हो और इन दोनों को फॉल्स ले लेते हो तो यहाँ पर ये फॉल्स होने का मतलब हुआ कि ये ट्रू कब होगा, जब एफ वाई के वैल्यू वन के इक्वल हो। ट्रू कब होगा, जब एफ आई के वैल्यू वन के इक्वल हो जाए, तब ना आप इसको सही मानोगे। ये नॉट इक्वल टू दिया है तो इसको करेक्ट करने के लिए इक्वल टू करोगे तो देख रहे हैं कि दो एलिमेंट के सेम ही इमेज हो जाएँगे। जब इसको करेक्ट करोगे, अगर आप इसे ट्रू मानते हो, समझो कि ये करेक्ट है और ये दोनों फॉल्स है, तो ये फॉल्स है तो इसको करेक्ट करने के लिए इक्वल टू वन कर देंगे, लेकिन ये तब तो ये वन वन नहीं हो जाएगा, इंजेक्टिव नहीं होगा, क्योंकि दोनों एलिमेंट के सेम ही इमेज वन मिल जा रहा है, एक्स का भी और वाई का भी। तो इसलिए हम लोग इसको करेक्ट नहीं मानेंगे। ठीक है, अच्छा अगर आप इसको करेक्ट मानते हो फिर तब गड़बड़ हो जाएगा। अगर आप इसे करेक्ट मानते हो कि एफ वाई के वैल्यू वन के इक्वल नहीं है, तो वन के इक्वल नहीं है तो हो सकता है इसका वैल्यू टू के इक्वल हो या थ्री के इक्वल हो, टू के इक्वल हो या थ्री के इक्वल हो। और फिर ये जब फॉल्स हो जाएगा तो इसको इक्वल करेंगे तो फिर यहाँ पे हम लोग देखेंगे कि एफ वाई का वैल्यू टू हो जा रहा है और एफ जेड का भी वैल्यू टू हो जा रहा है, तब भी आपका सही नहीं होगा। तो हम लोग क्या करते हैं कि मान लेते हैं यहाँ पर कि ये जो हम इसको करेक्ट मान लेते हैं, तो यह करेक्ट है, ये सही है, तो एफ जेड का वैल्यू टू के इक्वल नहीं है, तो टू के इक्वल नहीं है, या तो वो वन के इक्वल होगा या थ्री के इक्वल होगा। तो हम लोग यहाँ पर अगर वन के इक्वल ले लेंगे तो गड़बड़ हो जाएगा। वन के इक्वल लेने से क्या होगा, ये जब फॉल्स लेंगे तो एफ वाई का वैल्यू वन के इक्वल हो जाएगा। अगर इसे मैं फॉल्स मानूँगा तो ट्रू करने के लिए इक्वल टू वन करूँगा तो फिर ये वन वन नहीं होगा। तो हम लोग यहाँ पे कहेंगे कि एफ जेड का वैल्यू थ्री के इक्वल है। ठीक है, अच्छा ये मैंने करेक्ट माना, करेक्ट माना जब टू के इक्वल नहीं है तो हमने थ्री के इक्वल कर लिया। अच्छा जब ये करेक्ट है तो ये आपका फॉल्स है और ये फॉल्स है, तो जब ये फॉल्स है तो हम लोग लिख सकते हैं कि एफ वाई का वैल्यू क्या है, वन के इक्वल है। और यहाँ पर एफ एक्स का वैल्यू क्या ले लेंगे, जो अब अब आपका एलिमेंट बच गया टू के इक्वल है, ये भी फॉल्स हमने लिया है। तो हम क्या देख रहे हैं, हमें value of f inverse one निकालना है, तो एफ इनवर्स वन का वैल्यू क्या हो जाएगा, वाई ना हो जाएगा। चलिए बी नंबर इसका सही आंसर।